नमस्कार और सलाम, स्वागत है आप सबका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम सीखेंगे एक नया कीवर्ड जिसका नाम है इंटरसेक्ट। शुरू करते हैं। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, एक बात मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। पिछले दो वीडियोस में हमने तीन विंडो फंक्शंस देखे, row number, rank, dense rank. और भी कई सारे विंडो फंक्शंस हैं जैसे lead, lag, first value, last value, लेकिन अब मैं उसको नहीं कवर कर रहा हूँ क्योंकि उनके लिए हमें कुछ सपोर्टिंग और कंसेप्ट सीखने की ज़रूरत है जिसको अभी टाइम है। तो अब तक के लिए सिर्फ हम यही रुक जाते हैं विंडो फंक्शंस में, आगे चल के हम उसको जब वो कंसेप्ट्स कवर होंगे तब देखेंगे। वापस आ जाते हैं अभी इंटरसेक्ट पर। तो मेरे पास दो टेबल्स हैं, ई एम पी वन और ई एम पी टू। इनको मैं रन कर रहा हूँ सिलेक्ट स्टेटमेंट के जरिए। ई एम पी वन में देखिए बीस रो का डेटा है और ई एम पी टू में जो है बारह रो का डेटा है। तो मैंने क्या किया है, दोनों टेबल में डेटा लगभग सेम ही रखा है क्योंकि हमें वैसा चाहिए। अब अगर मैं आपसे कहूँ कि अगर दोनों टेबल में से मुझे कॉमन डेटा ला के दीजिए तो आप क्या सोचेंगे, ठीक है हम ये ज्वाइन से कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, और उसका तरीका कौन सा रहेगा, इनर ज्वाइन। लेकिन हम इनर ज्वाइन में क्या करते हैं, कोई एक या दो कॉलम बताते ले जिनकी कंडीशन के ऊपर हम कॉलम को मैच करते हैं। जैसे अगर मुझे इन दोनों टेबल में से डेटा चाहिए और मैं कह रहा हूँ E M P I D के बेसिस पे कीजिए, तो आप कुछ इस तरीके से लिखेंगे, select star from E M P one join E M P two on E M P one dot E M P I D is equal to E M P two dot E M P I D. लेकिन अब मैं ये कह रहा हूँ कि सिर्फ ई एम पी I D पे मुझे मैच नहीं करना है, मुझे सारे कॉलम्स पे मैच करना है। अब अगर दो चार पाँच कॉलम है तो ठीक है, आप एंड कंडीशन लगा के कर सकते हो जैसे हमने देखा है। लेकिन अगर मान लो बहुत ज़्यादा कॉलम्स है तो उतने बार आपको एंड एंड कंडीशन लगाना पड़ेगा, जिससे सिंटैक्स काफ़ी लेंदी भी होगा, और जितना लंबा लंबा सिंटैक्स है आपका लेंदी, उतने ही एरर आने के चांसेस है। तो अगर इस खास सिनेरियो के आपको ज़रूरत है कि दोनों टेबल में कॉमन रोज कितने हैं, कौन से हैं, तो उसके लिए काम आएगा इंटरसेक्ट। बस आपको इन दोनों के बीच में लिख देना है इंटरसेक्ट। ये क्या कर देगा, दोनों टेबल में जो कॉमन रिकॉर्ड्स है वही ला के देगा। अब ई एम पी टू में बारह रोज है और ई एम पी वन में बीस है, लेकिन अब आ रहा जो डेटा है वो ग्यारह ही है। तो मैंने जानबूझ के क्या किया, बारह रो का डेटा ई एम पी वन से लेकर ई एम पी टू बनाया सिलेक्ट स्टार इन टू यूज़ करके। लेकिन बाद में मैंने क्या किया, एक एम्प्लॉय I D है जो एम्प्लॉय I D पाँच है, मैं बताता हूँ आपको, पांचवा एम्प्लॉय I D जो है यहाँ पर सत्तर हज़ार सैलरी है, लेकिन दूसरे टेबल में इसकी तीस हज़ार कर दी मैंने अपडेट स्टेटमेंट से जानबूझ के, ताकि ये डिफरेंस आए। तो अब ग्यारह ही रोज आ रहा है। इसका मतलब क्या, ई एम पी वन और ई एम पी टू में ये कॉमन रोज है जिसमें हूबहू हर कॉलम की वैल्यू मैच करती है। तो इंटरसेक्ट का मतलब ये है कि कॉमन रोज दोनों में। तो कुछ इस तरीके से आप इसको विजुअलाइज कर सकते हैं। ये एक टेबल है और ये एक टेबल है, तो ये पहला टेबल है और राइट साइड का दूसरा टेबल है। अब इसमें जो कॉमन है वो ये वाला है, जैसे हमने मैथ्स में या मैथमेटिक्स में इसको इंटरसेक्ट में सीखा है। तो इंटरसेक्ट क्या कर रहा है, इन दोनों में जो कॉमन एरिया या रिकॉर्ड्स है वही लाके दे रहा है।
तो इस तरीके से। दूसरी बात आपको याद रखनी है, जिस तरीके से हुबहू यूनियन में था, दोनों टेबल में सेम नंबर ऑफ कॉलम होने चाहिए, सेम ऑर्डर होना चाहिए और डेटा टाइप भी सेम होना चाहिए। इसके अलावा आप और जो चीज़ें कर सकते हो इसमें कभी-कभी, जैसे मान लीजिए आपको चेक करना है कि दोनों टेबल में कॉमन एम्प्लॉयज़, डिपार्टमेंट, सिटी कौन से हैं, तो बस आप एक या एक से ज़्यादा कॉलम कॉमा करके लगा दीजिए अगर एक से ज़्यादा कॉलम है। अभी मैं एक ही कॉलम ले रहा हूँ, तो अब देखिए 11 रोज़ कॉमन आ रहे थे, लेकिन इसका आंसर अलग आने वाला है, इसका आंसर 12 आ रहा है। क्यों? क्योंकि मैंने ई एम पी टू में सिर्फ सैलरी अपडेट की, ई एम पी नेम को वैसे ही रख दिया, इसलिए दोनों टेबल में अभी 12 रोज़ कॉमन मिल रहे हैं मुझे। तो ये है, तो एक करना है कॉलम तो नाम आएगा एक कॉलम का, दो करना है तो कॉमा आएगा बीच में, जैसे हम सिलेक्ट में लिखते हैं, उसका लॉजिक चेंज नहीं होगा। लेकिन हमको पूरा टेबल ही इंटरसेक्ट करना है या देखना है कि दोनों टेबल में कौन से कॉमन रोज है, तो select star from E M P one intersect select star from E M P two. बड़ा आसान कंसेप्ट। इस तरीके से कि आप ज्वाइन से न करते हुए इंटरसेक्ट कर सकते अगर आपके बहुत ज़्यादा कॉलम्स है और उन सब के बेसिस पे आपको कंडीशन लगानी है। इस वीडियो में इतना ही, देखने के लिए शुक्रिया, बने रहिए, धन्यवाद।